TARGETWITHPSPARIHAR channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं, देख लेते हैं कि दैनिक सायंकाल समाचार की इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपी ट्रिपल एस सी की। यूपी ट्रिपल एस सी ने अभी अभी एक और भर्ती का कट ऑफ जारी किया है। अभी स्टेनो का कट ऑफ जारी किया था, लगभग ग्यारह हजार विद्यार्थियों को बुलाया गया था। आज एक और कट ऑफ जारी किया गया है। यह है वन रक्षक वन्य जीव रक्षक भर्ती पीटी दो हज़ार बाईस के अंतर्गत आई थी, विज्ञापन संख्या दस दो हज़ार बाईस। इसमें सात सौ नौ पदों के लिए ये वैकेंसी थी, पंद्रह गुना विद्यार्थियों के लिए लिखा बुलाया गया है, लेकिन इसमें उनतीस हजार दो सौ सत्रह विद्यार्थियों को बुलाया गया। सात सौ नौ पदों के सापेक्ष अगर आप भाग देंगे तो ये बैठता है लगभग इकतालीस गुना विद्यार्थियों को बुलाया गया है। और इसी को लेकर के विद्यार्थी कह-, कहते रहते हैं कि किसी में इकतालीस, किसी में चवालीस, किसी में पच्चीस गुना, इस तरीके से बुलाया जा रहा है, किसी में तैंतीस गुना, जैसे स्टेनो में। यहाँ पर ये जो देख लेते हैं कि कट ऑफ है वो कितने विद्यार्थियों को बुलाया गया है। यहाँ पर साठ दशमलव चौवन जनरल की कट ऑफ को बुलाया गया है, अनुसूचित जाति को बुलाया गया सत्तावन दशमलव नौ छः और ओबीसी का भी साठ दशमलव चौवन जिनका है, इससे ज़्यादा नंबर है उन विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा मुख्य परीक्षा के लिए। आर्थिक ईडब्ल्यूएस को भी साठ। तो ये एक विवाद है कि आखिरकार ये जनरल का, ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ वो लगभग बराबर क्यों रहता है। मैंने इसको लेकर पहले भी वीडियो बनाए थे और तो विद्यार्थियों को यही कहना है कि पीईटी में जो है वो एक निश्चित कट ऑफ होना चाहिए और इसको लेकर मैंने पहले भी जानकारी दी थी। देखिए ये विद्यार्थियों ने क्या भेजा है मेरे पास। लिखा, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ की भर्तियों में प्रारंभिक परीक्षा पीईटी के आधार पर ओबीसी एससी एसटी छात्र के छात्रों के साथ में हो रहे अनियमितता के संबंध में लिखा है, मैं आप सभी प्यारे भाइयों को अवगत कराना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में समूह ग की समस्त भर्तियां प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के माध्यम से हो रही हैं, जिसमें किसी भी भर्ती की मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने, होने हेतु लगभग सभी भर्तियों का जनरल ओबीसी एससी का एक समान निर्धारित कट ऑफ अंक घोषित किया जा रहा है, जो कि न्याय संगत नहीं है, क्योंकि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की प्रकृति मात्र अर्ह होने से है और जिसमें न्यूनतम अंक का निर्धारण होता है। सभी वर्गों हेतु अलग अलग और जो भी प्रतियोगी छात्र उस अंक को अर्ह करेगा वह समस्त भर्तियों में भाग। ये देखिए यहाँ पर बताया गया कि जैसे शिक्षक भर्ती में सीटेट में छूट दी जाती है ओबीसी एससी एसटी को और जनरल को साठ प्रतिशत अंक लाने होते हैं, ओबीसी एससी एसटी को पचपन प्रतिशत अंक लाने होते हैं। राजस्थान में सीईटी होता है सभी समूह की भर्तियों के लिए और उसमें जनरल को चालीस प्रतिशत नंबर लाना होता है, एससी एसटी को पैंतीस प्रतिशत। और ये विद्यार्थियों ने एक ग्राफ भेजा है पूरा लिख करके हैंडराइटिंग में। देखिए, प्रदेश में भर्तियों में अवसर की समानता में हो रहे विभेद को समझें। इसमें किसी भी भर्ती में रिक्त पदों के सापेक्ष सभी वर्ग के लोगों का पंद्रह गुना बुलाया जा रहा है, जिसमें समान वर्ग की पचास प्रतिशत सीटों पर पंद्रह गुना विद्यार्थी बुलाए जाने पर समान वर्ग विद्यार्थियों को काफी ज्यादा संख्या में सम्मिलित होने का अवसर मिल रहा है। यानी कि जो जनरल के पचास प्रतिशत सीटें हैं वो होती तो सबके लिए हैं, लेकिन पीईटी में केवल जनरल वालों को दी जाती हैं। जो प्रारंभिक एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा होती है, जो पेट होती है, वो सबके लिए नहीं है। अगर किसी ओबीसी ने ओबीसी के, के द्वारा पीईटी के लिए आवेदन किया है तो वो मात्र सत्ताईस प्रतिशत में ही रहेगा या जितने पद रहेंगे।
अगर किसी भर्ती में तो बहुत कम पद रहते हैं, जैसे अठारह प्रतिशत अठारह प्रतिशत या बीस प्रतिशत, अभी वीपीओ का उदाहरण देखें या अन्य भर्तियाँ बहुत सारी निकलती हैं, कभी कभी बहुत कम पद रहते हैं, तो उसका केवल पंद्रह गुना विद्यार्थियों को पदों की संख्या का बुलाया जाता है, जबकि जनरल में होता तो जनरल सबके लिए, लेकिन इसमें केवल जनरल के विद्यार्थी जो होते हैं उन उसका पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाता है। तो विद्यार्थी कह रहे हैं कि यहाँ पर भेदभाव हो रहा है। लिखा है कि अन्य वर्ग को प्रारंभिक स्तर पर ही एक समान न्यूनतम अंक लगा करके मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु कम से कम लोगों को अवसर मिल रहा है। कहने का मतलब यह है कि जो समान वर्ग के विद्यार्थी होते हैं वो आवेदन तो कम करते हैं, उनकी संख्या कम है। ओबीसी के छात्रों की संख्या आवेदनकर्ताओं में ज्यादा होती है, ज्यादा आवेदन करते हैं। मान लीजिए किसी भर्ती के लिए अगर चौदह लाख आवेदन आए तो उसमें सात आठ लाख तो केवल ओबीसी के विद्यार्थी होते हैं, तीन चार लाख समान वर्ग के होते हैं या अन्य विद्यार्थी होते हैं। उसके बाद में भी जब कट ऑफ में जब बुलाया जाता है तो ओबीसी के विद्यार्थियों को पदों की संख्या का मात्र पंद्रह गुना बुलाया जाता है। तो यहाँ पर ओवरलैपिंग नहीं होती। और वैसे तो ऐसा सभी में होता है, उत्तर प्रदेश में जितनी भी चीजें हैं, लेकिन विद्यार्थियों ने ये भेजा है मेरे पास, तो ये मेरा काम है कि सभी की बातों को इस चैनल में रखना, तो आप लोग इसको अपना समझें। नीचे लिखा है कि जब न्यूनतम निर्धारण अंक निर्धारित होगा किसी भी प्रतियोगी छात्र के साथ में अन्याय नहीं होगा। जो छात्र न्यूनतम अंक प्राप्त करेगा, चाहे वो किसी भी वर्ग का हो, कितनी भी संख्या हो, उसको समान अवसर मिलेगा। यानी कि जैसे चालीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत या पैंतालीस प्रतिशत जो भी एक निर्धारण कर दिया जाए तो जो भी विद्यार्थी की संख्या ज्यादा होगी उनको क्वालिफाई करा दिया जाएगा। यहाँ पर लिखा पीईटी 2022 के आधार पर वीपीओ भर्ती, लिखा कि जनरल के आठ सौ उनचास पद हैं, इसका पंद्रह गुना विद्यार्थी यानी कि बारह हजार सात सौ पैंतीस विद्यार्थियों को इसमें बुलाया जाएगा मुख्य परीक्षा देने के लिए। ओबीसी की केवल एक सौ उनतालीस सीटें हैं और इसका पंद्रह गुना मात्र दो हजार ओबीसी के छात्रों को बुलाया जाएगा। यहाँ पर जो जनरल के हैं वो बारह हजार सात सौ पैंतीस छात्र आ गए और यहाँ पर ये दो हजार। और एक बात यह है कि इसमें केवल और केवल ओबीसी के छात्र रहेंगे और इसमें केवल और केवल जनरल के छात्र रहेंगे, ये विद्यार्थियों का कहना है। और कट ऑफ गई उनहत्तर दशमलव जीरो पांच। लिखा कि इसी तरीके से अन्य भर्तियों में भी हो रहा है। यहाँ से विद्यार्थियों का ये कहना है, बहुत सारे विद्यार्थी मुझे फोन किया है, इस तरह के पत्र भेजे हैं और कह रहे हैं कि ये अन्याय है। पहले से ही ओबीसी के जो विद्यार्थी हैं, जो आरक्षित वर्ग जो विद्यार्थी हैं, इनको छाड़ दिया जा रहा है, इनको अवसर कम मिल रहा है, जबकि इनकी संख्या ज्यादा है। हालांकि जो पीटी का जब कट ऑफ जारी होता है वो पंद्रह गुना कहने के लिए है, लेकिन उसमें कट ऑफ को तब तक बढ़ाया जाता है जब तक जनरल के बराबर कट ऑफ नहीं आ जाता है। हालांकि स्पष्ट रूप से कभी नहीं बताता है यूपी ट्रिपल एस सी की ओबीसी के कितने विद्यार्थियों को बुलाया गया है और एससी के कितने विद्यार्थियों को बुलाया गया मुख्य परीक्षा के लिए, जनरल के कितने विद्यार्थियों को बुलाया गया, संख्या कभी बताता नहीं है। और स्पष्ट रूप से ये कि हम लोग केवल आंकड़े लगाते हैं कि तैंतीस गुना विद्यार्थियों को बुलाया गया स्टेनो में, चवालीस गुना विद्यार्थियों को बुलाया गया जूनियर असिस्टेंट में, ये केवल आंकड़े ही लगा पाते हैं, स्पष्ट इसमें कुछ भी नहीं है। तो यूपी ट्रिपल एस एक बार स्पष्ट भी कर दे कि किस तरीके से क्या चीजें। और अगली जो सूचना है वो है एडेड जूनियर भर्ती की, जिसकी परीक्षा हो रही है मगर शासनादेश जारी नहीं हो रहा है। अभी जो छात्र इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं, इसके लिए कई बार धरना प्रदर्शन किया है, जहां पर देख सकते हैं सीपी सिंह सिंगरौर आज अधिकारियों से वार्ता हुई है और जानकारी मिली है कि उसमें कुछ आरक्षण को लेकर के विवाद है, सारी चीजें लगभग क्लियर हो चुकी हैं और 20 अक्टूबर तक शासनादेश जारी हो जाएगा। हालांकि इसके पहले भी अधिकारियों ने कई बार इस तरीके का आश्वासन दिया है, लेकिन मामला यह है कि इसमें वास्तव में आरक्षण को लेकर के कुछ पेंच है। स्टेट लेवल मेरिट, जिला लेवल मेरिट, बेसिक की भर्ती और अड़सठ सौ का जो एक विवाद हुआ था, अड़सठ हजार उनहत्तर हजार चार शिक्षक भर्ती का आरक्षण विवाद, उसको देखा जा रहा है। तो आरक्षण को लेकर के कुछ पेच फंसता है कि मामला फिर से ना सरकार बदनाम हो, फिर से ना कोई दिक्कत हो, इसकी वजह से थोड़ा सा देरी हो रही है। अब बताया जा रहा है कि ये जो मामला है वो बहुत जल्दी क्लियर होगा और इसके लिए जो शासनादेश है वो पहले बताया गया था कि दीपावली तक जारी हो जाएगा और यहाँ पर भी लिखा कि 20 अक्टूबर तक शासनादेश जारी होगा। तो यानी कि इस महीने जो है जूनियर भर्ती का जो शासनादेश है वो जारी हो सकता है, भर्ती की जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ सकती है। अगली जो सूचना है वो बिहार की है। जो जानकारी मिल रही है कि बिहार की जो परीक्षा है वो भी पोस्टपोन हो सकती है सत्रहवीं BPSC की, जो कि 1945 पदों के लिए जो विज्ञापन निकला बिहार पीसीएस का, उसकी बात हो रही है। ये एक पत्र ये वायरल हुआ है सचिव बिहार लोक सेवा आयोग, और ये विद्यार्थी मेरे पास भेजा विद्यार्थियों ने और उनका कहना सर ये सही है गलत है, तो प्रथम दृष्टया तो मुझे ये सही लग रहा है, जिस हिसाब से लिखा है दो चीजें हैं वो सही लग रही हैं। आगे जब ऑफिशियल नोटिस जारी होगी तो मैं बताऊंगा आपको, उसके पहले ही बता दूंगा। और लेकिन जहां तक ये जो नोटिस है वो सही है। लिखा है कि प्रासंगिक पत्र के निर्देशानुसार कहना है कि उक्त परीक्षा 17 नवंबर, पहले चूंकि 17 नवंबर की डेट घोषित की गई थी, को संभावित थी, परंतु अपरिहार्य कारणवश परीक्षा की नई तारीख 13 दिसंबर एवं 14 दिसंबर संभावित है। सामान्य प्रशासन विभाग बिहार द्वारा जिला स्तर पर संबंधित जिला पदाधिकारी जिला पदाधिकारी आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए संयोजक नियुक्त है। उक्त परीक्षा में लगभग सात आठ लाख उम्मीदवारों के सम्मिलित होने की संभावना है और इन परीक्षार्थियों के लिए जिला स्तर पर परीक्षा केंद्र की आवश्यकता है। तो परीक्षा केंद्र को लेकर के ये नोटिस जारी हुई है। और पिछली भर्ती में विवाद हो गया था BPSC से काफी भर्तियों का, तो वहां पर भी फूक फूक करके कदम उठाया जा रहा है परीक्षा केंद्रों को लेकर के, परीक्षा की शुचिता को लेकर के, परीक्षा किस तरीके से, जैसे यहाँ पर लिखा परीक्षा की अक्षुण्णता बनाए रखने के लिए आवश्यक है कि तीन फीट के बेंच पर मात्र एक परीक्षार्थी, पांच फीट के बेंच पर मात्र दो परीक्षार्थी बैठने की व्यवस्था की जाए, एक बेंच से दूसरे बेंच की समानांतर दूरी कम से कम तीन फीट अवश्य हो, साथ ही आवासन का आकलन इन मापदंडों को ध्यान में रखकर किया जाए। नीचे लिखा हुआ है कि आप अतः अनुरोध है कि आपने जिला अंतर्गत आयोग द्वारा वांछित आवासन के अनुसार अवस्थित सरकारी एवं प्रतिष्ठित निजी क्षेत्र के शिक्षण संस्थानों का चयन कर उक्त परीक्षा को शांतिपूर्ण, सुव्यवस्थित एवं कदाचार रहित संचालन हेतु परीक्षा केंद्रों का चयन एक्सीलेंट ए, वेरी गुड और गुड यानी कि एबीसी का जो है ग्रेडिंग करना है। कमरों की संख्या अंकित करते हुए आवासन सूची दिनांक 18 अक्टूबर तक निश्चित रूप से उपलब्ध कराने की कृपा करें। तो नए तरीके से परीक्षा केंद्रों का यहाँ पर भी निर्धारण हो रहा है, बताया जा रहा है, जिसकी वजह से ये नई तारीखें खोजी जा रही हैं। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।